Welcome friends, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में हम लोग इस figure के अंदर number of triangles और number of squares को count करेंगे तो चलिए इस problem को solve करते हैं Friends, इससे पहले वीडियो में मैं बता चुका हूँ कि ये जो figure इस तरह का बनेगा ठीक है? इसमें हमेशा 8 triangles और 1 square होगा ठीक है? 1, 2, 3, 4, 5, 6 और ये 7, 8 तो टोटल इसमें 8 triangles और 1 square होता है ठीक है? तो ये दोनों मिला के हो गया 16 triangles और 2 squares ठीक है? ये आप लोग समझ गये होंगे अब आते हैं इस बड़े वाले figure में इस बड़े वाले figure में देखिए कि ये जो triangle है बड़ावला ठीक है? इसमें आप देखिए कि 1, 2 2 triangles हो गये और ये बड़ावला एक और तो टोटल 3 triangles हो गये उसी तरह इधर भी 3 triangles हो गये तो पहले कितना हो गया था? हमारा 16 था और पलस कर दिजिए 6 ठीक है? तो अब हो गया 22 उसके बाद आप देखिएंगे कि ये एक triangle बन रहा है ठीक है? उसी तरह ये एक triangle बन रहा है तो टोटल 2 triangles और हो गये तो ये हो गया पलस 2 यानि 24 अब देखें ये triangle बन रहा है ये 2 उसी तरह नीचे भी बनेगा ये 3 और ये 4 तो 4 इस तरह के triangles बन रहा है तो पलस 4 कर दें तो टोटल हो गया 28 तो 28 triangles इस figure के अंदर है अब squares केतने है तो हमने 1 और 2 पहले ही count कर लिया था अब ये एक square है ठीक है? तो 3 हो गया और ये बढ़ावाला एक square है 4 हो गया और ये भी बढ़ावाला एक square है तो 5 हो गया तो टोटल 5 squares हो गया है तो इस figure के अंदर टोटल 28 triangles और 5 squares हैं I hope कि ये वीडियो आपको पसंदा होगा अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें अपको अभावाला मुआ